Hindi Club में फिर से आपका एक बार स्वागत है। ये वीडियो विशेष रूप से CTET से संबंधित है। पिछले वीडियोस में हमने चर्चा किया था EVS यानी पर्यावरण अध्ययन के बारे में। वो वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण था, अगर आपने नहीं देखा होगा तो प्लीज़ देख लीजिएगा, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। क्यों महत्वपूर्ण था? क्योंकि हमने उस वीडियोस में बताया था कि कैसे आप 30 में से 28 मार्क्स प्राप्त कर सकते हैं। ये उससे संबंधित दूसरा वीडियो है, तो पहला वीडियोस देख लीजिए क्योंकि उससे संबंधित कुछ प्रश्न अभी पूछने वाले हैं आपसे। साथ में थोड़ी सी चर्चा भी कर लेते कि कैसे आपको हमने पिछले वीडियोस में बताया था कि 30 में से आप 28 मार्क्स कैसे प्राप्त कर सकते हैं। ये दो पार्ट में बना होता है। दो पार्ट कौन-कौन से? एक तो होता है आपके थ्योरी से क्वेश्चन जो आपके पूछे जाते हैं एनसीईआरटी बुक से। एनसीईआरटी कौन से बुक से? एक पर्यावरण अध्ययन के बुक से, जो स्टार्ट होता है आपका क्लास थ्री से, क्लास थ्री, क्लास फोर और क्लास फाइव का, ये आसपास नाम से जाना जाता है। इस बुक को खरीद लीजिए और लाइन बाय लाइन पढ़ लीजिए, तो आपका थ्योरी जो आता है पंद्रह नंबर का वो क्लियर हो जाएगा। बचे हुए पंद्रह नंबर कैसे क्लियर होते हैं तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। वो भी उसी बुक से होते हैं जो उसमें लिखा होता है। शिक्षकों के लिए कुछ लाइन लिखा हुआ होता है। जैसे मैं जब आप बुक पढ़ेंगे तो किसी किसी चैप्टर में नीचे में लिखा रहेगा ये शिक्षकों के लिए महत्वपूर्ण बात है, फिर शिक्षकों के लिए ये पेडागोजी सेक्शन के प्रश्न है, यानी जो आपके अप्लाइड मोड के प्रश्न आते हैं उससे संबंधित प्रश्न होते हैं, वहीं से उठाया जाता है, तो उसे पढ़ लीजिएगा। साथ में जब बुक स्टार्ट कीजिएगा तो अभिभावकों के लिए और शिक्षकों के लिए दो बातें लिखी हुई होती है जिससे संबंधित पिछला वीडियोस था, तो उसे भी जरूर पढ़ के जाइएगा क्योंकि उससे भी प्रश्न आते हैं। वो प्रश्न होते हैं आपके कितने, तो पंद्रह प्रश्न होते हैं, उसे भी देख के जाइएगा। उसी से संबंधित ये दूसरा और अंतिम वीडियो है। इसके बाद हम 2019 में जो भी EVS में प्रश्न पूछे गए हैं सारे का सॉल्यूशन देंगे आपको कि कैसे वो आए, कहाँ से आए। और इसके साथ ही हम आपको एक और वीडियो देंगे जो आपके मैप से संबंधित होगा। मैप से संबंधित एक हमारा वीडियो था, लेकिन हम चाहते हैं कि उत्तर दक्षिण जो पूछता है ना कि उत्तर पूर्व में है दक्षिण पूर्व में है, ये चीज़ हमने नहीं बताया था, तो हम कोशिश करेंगे उसे भी दे के ख़त्म करें और आपका हंड्रेड में हंड्रेड परसेंट क्लियर हो। अगर आपके पास बुक नहीं है तो आप क्या करेंगे, तो हमारे पास इसका भी सॉल्यूशन है। हमने ये जो वीडियोज़ बनाए हैं वो चैप्टर वाइज महत्वपूर्ण बातें, महत्वपूर्ण मैटर, महत्वपूर्ण डेटा जो भी निकल के आता वो इसमें हमने इंक्लूड किया है। पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा और साथ में अपने किसी दोस्त को जो CTET paper 1 पर्यावरण अध्ययन की तैयारी कर रहा है उसे भी शेयर कीजिएगा, साथ में डिस्कस कीजिएगा, वो चैप्टर निश्चित ही क्लियर हो जाएगा, आपको याद भी हो जाएगा।
अगर आपके पास कोई दोस्त नहीं है तो आपको खर्च करना होगा थोड़ा सा। और ये जो लिंक आप देख रहे हैं W W W dot Hindi club dot in, यहाँ से जाके CTET के EVS सेक्शन में जाके पाँच सौ रुपया पैड करना होगा। वहाँ से चैप्टर वाइज टेस्ट बहुत ही महत्वपूर्ण बना हुआ, कोई और ले या नहीं ले, अगर EVS में आपका कम मार्क्स आता है तो इस यहाँ जाके ज़रूर वो पैक खरीद लें और अकेले दिन भर मोबाइल पे गेम की तरह उसे खेलते रहें। निश्चित ही आप EVS में बहुत ही अच्छा करेंगे। लेकिन महत्वपूर्ण जो ये बातें हैं अभिभावक और शिक्षकों के लिए, वो आपको लाइन बाय लाइन पढ़ना ही होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले कुछ प्रश्न हम आपसे पूछने वाले हैं, वो प्रश्न का उत्तर अभी कमेंट बॉक्स में दें अगर आपने पिछला वीडियोस देखा है तो। ये Part 2 है। जैसे में हमने कुछ बातें आपको बताई थी, उसमें से पहला प्रश्न है, पर्यावरण अध्ययन के पाठ्यक्रम में किसी के स्थान पर थीम को प्रस्तावित किया गया है, किसके स्थान पे थीम को प्रस्तावित किया गया है? इसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। जैसे में हम आपको दे सकते हैं विषय के स्थान पर, उप विषय के स्थान पर, थीम के स्थान पर, इनमें से सभी। तो ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि कौन सा करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद हम आपको नेक्स्ट प्रश्न भी आपसे एक पूछेंगे कि जो थीम है, जो बार-बार थीम शब्द सुन रहे हैं, उसको मुख्य कितने भागों में बांटा गया है। जो नया पाठ्यक्रम जो पर्यावरण अध्ययन का देख रहे हैं वो कुछ थीमों में बटा हुआ है, उसके मुख्य कितने थीम हैं वो भी हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। 1 2 3 4 5 6 7 8 जो भी है वो आप लिख के बताएंगे। इसके अतिरिक्त एक और प्रश्न हम पूछेंगे, जितने भी थीम हैं वो सारे थीमों का नाम क्या आप हमें बता सकते हैं? इससे भी संबंधित CTET 2019 में प्रश्न था, नहीं तो उठा के देख लीजिए EVS में निश्चित ही होंगे। इसके अतिरिक्त भी बहुत सारे प्रश्न बन रहे हैं, लेकिन हम चाहते हैं कि मात्र इन्हीं तीनों प्रश्नों का उत्तर आप दें और आगे हम बढ़ेंगे। और आगे में हमने पढ़ा था पिछले वीडियोस में, सबसे पहले सभी को thanks कि आपने लगभग 400 से ऊपर लाइक पिछले वीडियोस को दिया था। आज इस वीडियो में आगे हम बढ़ रहे हैं और यहाँ पे हमने पुस्तक, पुस्तक नहीं चित्र से हमें स्टार्ट करना था, ये आप देख रहे हैं यहाँ से स्टार्ट करना था। अच्छा, चित्र की चर्चा आ रही है तो चित्र से भी संबंधित एक प्रश्न था EVS में, उसे भी हम चाहेंगे कि रखें आप लोगों के सामने। प्रश्न था, पर्यावरण अध्ययन में चित्र पढ़ना एक महत्वपूर्ण क्रियाकलाप है। चित्र को पढ़ना यानी जो भी चित्र उसमें दिए गए हैं उसे पढ़ना एक महत्वपूर्ण क्रियाकलाप है। ये भी पूछा जा सकता है कि चित्र का पढ़ना क्या है, को ये एक महत्वपूर्ण क्रियाकलाप है। निम्नलिखित में से कौन सा से संकेतक या संकेतकों का बच्चों में आकलन चित्र पढ़ने के द्वारा हो सकता है? मतलब बच्चों में आकलन चित्र पढ़ने से हो सकता है। जो भी बच्चों में आकलन चित्र वो देखते हैं, उसको देख के पढ़ते हैं, उससे क्या हो सकता है। तो इसमें ऑप्शन था आपका ए नंबर में था आपका अवलोकन और अभिलेखन, यानी बच्चा उसको देखेगा तो एब्जॉर्ब करेगा ही, रिकॉर्डिंग करेगा ही, तो पहला ऑप्शन को निश्चित ही करेक्ट होता है। किसी भी चित्र को आप देखते हैं तो वो अवलोकन जरूर करते हैं और अभिलेखन करेंगे, तो ए नंबर सही हो गया था। बी, किसी भी चित्र को देखते हैं तो उसके बारे में कुछ एक्सप्रेस तो जरूर करेंगे। दूसरा ऑप्शन था अभिव्यक्ति का, यानी कुछ एक्सप्रेस करना, यानी पिक्चर को देखेंगे तो कुछ बता सकते हैं। अगर किसी भी पिक्चर को देख के पढ़ते हैं तो उसके बारे में कुछ बता सकते हैं। तीसरा था एनालिसिस यानी विश्लेषण, तो विश्लेषण भी कर सकते हैं, तो ए बी सी सही था। चौथा जो था डी नंबर वो गलत था आपका, प्रयोग करना है। एक्सपेरिमेंटेशन दिया था अंग्रेजी में, इसको एक्सपेरिमेंट तो नहीं कर सकते हैं चित्र का, तो वो क्या हो गया आपका, पढ़ने की चर्चा हो रही थी इसलिए प्रयोग करना यहाँ पे गलत हो गया था। तो ये चित्र से संबंधित एक प्रश्न था, वही अब पॉइंट हम पढ़ेंगे। तो हमेशा याद रखिएगा, चित्र को पढ़ने की जब भी चर्चा आएगी तो अवलोकन और अभिलेखन कर सकते हैं, अभिव्यक्ति कर सकते हैं, विश्लेषण कर सकते हैं, लेकिन प्रयोग नहीं कर सकते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। इसमें दिया गया चित्र के बारे में, चित्र इस आयु वर्ग के बच्चों की पुस्तकों का महत्वपूर्ण अंग होते हैं। वो क्या होते हैं? एक महत्वपूर्ण अंग होते हैं। लेखक दल ने ध्यान रखा है कि चित्र की प्रकृति लिखित बातों को प्रतिबिंबित करे। पुस्तक में जो भी लिखित बातें हैं उसे प्रतिबिंबित करे, उसे आगे दिखाए, बच्चों को एक्सप्रेस करे एक तरह तरीके से। पुस्तक में विषय वस्तु को चित्रों की सहायता से बढ़ाना एक प्रमुख आधार रखा गया है। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है, ये नोट कर लीजिएगा, नहीं होता है तो। ये पीडीएफ आज इस वीडियो में हम लोग दे भी रहे हैं, तो आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। और जो भी पैकेज है उसमें सारे पीडीएफ पहले से ही महत्वपूर्ण डाले जा चुके हैं, जितने हो सकते हैं उतने हैं, उसमें काफ़ी हैं, बहुत ज़्यादा हैं। पुस्तक में विषय वस्तु को चित्रों की सहायता से बढ़ाना, यानी कोई भी विषय वस्तु हो को दे देगा डैश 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 की सहायता से बढ़ाना एक प्रमुख आधार माना गया। तो किसकी सहायता से? चित्रों की सहायता से बढ़ाना। चित्रों का इस्तेमाल इस तरह भी किया गया है कि वे लिखित कार्य के पूरक हों। वो लिखित कार्य के क्या हों? तो वो पूरक हों। चित्र बच्चों को खुशी तो प्रदान करें ही, साथ ही वे उनसे कुछ सीखे भी, साथ में उनसे कुछ सीखे भी। पाठ्यक्रम पाठ्य पुस्तक में विभिन्न प्रकार के क्रियाकलापों में विभेद करने के लिए कुछ चिन्हों का प्रयोग किया गया है, जिसकी सूची पुस्तक में सम्मिलित की गई है। कुछ चिन्हों का भी इन्होंने प्रयोग किया है। इस पीडीएफ में भी हमने उन चिन्हों का प्रयोग कर दिया है, मतलब डाल दिया पीडीएफ में, वह उससे आप देख सकते हैं। आगे इसमें है पाठ्य पुस्तक में बच्चों को काम करने के लिए विविध प्रकार के अवसर दिए गए हैं, जैसे अकेले, छोटे समूह या बड़े समूह में काम करना। समूह में किए गए पारस्परिक क्रियाकलाप से बच्चे एक दूसरे से बहुत कुछ सीखते हैं। देखिए ये भी महत्वपूर्ण लाइन है, ये भी नोट कर सकते हैं या समझ के जरूर चलिएगा। इससे भी CTET 2019 में प्रश्न था, लेकिन हम चाहते हैं कि जब वो प्रश्न हल करें, सब सारे प्रश्न पहले ही आपको बता देंगे तो वो वीडियोस में उतना मज़ा नहीं आएगा, लेकिन इसे अंडरलाइन कर देते हैं हम, इसे जरूर याद रखिएगा। समूह में किए गए पारस्परिक क्रियाकलापों से बच्चे एक दूसरे से बहुत कुछ सीखते हैं। बच्चे जो होते हैं ना, एक दूसरे से बहुत कुछ सीखते हैं, इसीलिए पारस्परिक जो समूह में किया गया कार्य होता है वो बहुत महत्वपूर्ण होता है। और इससे मिलकर कार्य करने की क्षमता बढ़ती है, और मिलकर कार्य करने की क्या वो होती है, क्षमता बढ़ती है। बच्चे शिल्प कला और चित्रकला को समूह में करके आनंदित होते हैं। जब बच्चों को रचनात्मक की प्रशंसा की जाती है, ये तो आगे हम बढ़ेंगे, लेकिन रचनात्मकता क्या होती है, यानी कोई रचना की जाती है उसके बारे में चर्चा की गई है, तो हमेशा कुछ भी रचना करने वाला जो ऑप्शन आता है, सृजन करने वाला कोई ऑप्शन होता है, लगभग वो सही होते हैं। और बच्चे को हमेशा प्रोत्साहित करना चाहिए कि कुछ सृजन करके बताए, कुछ रचना करके वो दिखाए। अब आगे यहाँ पे पढ़ते हैं तो वे बहुत खुश होते हैं एवं उसके लिए प्रेरित भी होते हैं। अतः उनकी प्रशंसा की जाए, उनकी रचनात्मकता को अनावश्यक रूप से नकारा ना जाए। ऐसा नहीं कहे क्या बना दिए हो, तुमको कुछ आता नहीं, ऐसा कुछ नहीं किया जाता है। उसमें प्रशंसा करना चाहिए, इसके लिए प्रेरित करना चाहिए। हो सकता है नेक्स्ट आइंस्टीन वगैरह वही हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे लिखा गया है, पाठ के प्रश्नों तथा क्रियाकलापों का उद्देश्य मात्र सूचना अथवा जानकारी को जांचना नहीं है। यहाँ से प्रश्न कैसे पूछा जा सकता है, तो ये सूचना अथवा जानकारी जांचना है नहीं है। देखा आपने, है या नहीं है, ये भी पूछा जाएगा। पाठ्य में प्रश्नों को तथा क्रियाकलापों का उद्देश्य है, कौन कौन सा दे देगा, उसमें आपको टिक करना है कि उसमें कौन सा उद्देश्य नहीं है, तो उसमें जरूर एक ऑप्शन रहेगा सूचना अथवा जानकारी जांचना, तो उसे आपको क्या करना है, काट देना। कौन सा नहीं है तो उसे टिक करना है। आगे का लाइन है, बल्कि बच्चों को अपने विचार प्रकट करने का अवसर देना है, यानी जो भी उसका विचार है उसे वो प्रकट करे, इसका उन्हें अवसर देना है, जो भी पाठ में प्रश्नों तथा क्रियाकलापों का उद्देश्य है। तो कभी भी ये दिमाग में, माइंड में सेट मत कीजिएगा कि जो भी पाठ का जो क्रियाकलाप है, प्रश्न है, उसे सूचना तथा जानकारी को जांचना है कि बच्चे कैसे तैयारी करते हैं, क्या करते हैं, ऐसा कुछ नहीं होता है। उसे क्या करना है, आपको बच्चों के अपने विचार प्रकट करने का अवसर देना है, यानी बच्चा अपना एक्सप्रेस करे, अपना विचार रखे। देखिए बच्चा को हम पढ़ाते क्यों हैं, थोड़ा सा आपको ये लग रहा होगा कि थोड़ा लेंदी हो रहा है, यानी बड़ा हो रहा है, लेकिन हम आपको बता देते हैं कि इस जो भी ये थ्योरी है ना, इसको दिमाग में अगर एक बार बैठ जाएगा ना तो हमेशा के लिए याद हो जाएगा। बच्चे को खुद को रख के सोचिए आप कि मैं अगर होता है, मैं सपोज कीजिए मैं बच्चा हूँ तो मुझे कैसा लगता है अगर मुझे बोलने नहीं दिया जाए स्कूल में, बस जो क्वेश्चन आंसर है उसे मैं याद कर लूँ और याद करने के बाद कहूँ कि हाँ ये सही है, ये सही है, ये सही है, मुझे कैसा लगेगा, क्या मैं कुछ अलग कर सकता हूँ किसी और से? तो जिंदा रहने से फ़ायदा क्या, कुछ अलग करके ही जाऊँगा ना, तभी तो हिस्ट्री याद रखेगी। बहुत सारे लोग आज हम याद करते हैं, कुछ अलग करके गए थे तो। तो ऐसा ही वहाँ पे क्लास में करना है आपको, बच्चे को अवसर देना है जो भी वो विचार प्रकट कर सके। वैसे भी अगर आ, पुराने वीडियोस आपने देखे होंगे मेरा साइकोलॉजी का, को हम कैसे टिक करते हैं, अवसर देखा टिक कर दिया, अवसर देने की बात की गई, प्रयोग करने वाला देखा टिक कर दिया, लेकिन याद करने वाला दिया तो हमने कहा कि जल्दी से इसे काट दो, ये कभी नहीं होगा। हमने देखा दंडित करने वाला क्या कहते हैं, जल्दी से इसे काट दो क्योंकि ये होगा ही नहीं। पूछा कि इनमें से कौन सही नहीं है, तो दंडित करने वाला देखा काट दिया हमने, याद करने वाला देखा हमने काट दिया। तो ये क्या हो गया ना, ये बस इसी बेस पे बना है। तो ये सारी चीज़ें आप पढ़ेंगे ना तो बहुत जल्दी आपको समझ में आएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, ज़्यादा समय आपका नहीं लेंगे। इन प्रश्नों तथा क्रियाकलापों को करने के लिए उन्हें पूरा समय दिया जाना चाहिए। देखिए यहाँ पे समय से ही संबंधित है, उन्हें क्या करना चाहिए, ज़्यादा मतलब पूरा यानी जितना हो सके उतना समय उन्हें देना चाहिए। ऐसा नहीं बस दो सेकंड में याद हो जाएगा जल्दी जल्दी पढ़ के ख़त्म कर दूँ। ईवीएस में आप रट्टा मार के जाएँ, हो सकता है कुछ नंबर कम ही आ जाए। हमने बताया था अट्ठाईस, आपने लिखा है चौदह, तो ये कैसे होगा? तो आप जल्दी जल्दी तेज़ी में करके जाएंगे तो यही होगा। इसलिए धैर्य सबसे ज़रूरी है। अगर CTET का आप तैयारी कर रहे हैं और CTET में अच्छा मार्क्स ज़रूरी है तो आपको पहले बातचीत सुनना चाहिए। धैर्य आपके अंदर बहुत ज़रूरी है, धैर्य है तो निश्चित ही आप अच्छा करेंगे। तो धैर्य रखिए और आराम से वीडियोस देखिए, आराम से एक एक लाइन पे डिस्कस कीजिए आपस में। ग्रुप है तो ग्रुप में डिस्कस कीजिए, ये क्यों हुआ, कैसे हुआ, एक एक चीज़ आपका कंसेप्ट क्लियर होगा। कंसेप्ट क्लियर करके जाइए, धैर्य रखिए, निश्चित ही आप अच्छा करेंगे। इसके बाद इसमें भी वही चीज़ लिखा गया है, इन प्रश्नों तथा क्रियाकलापों को करने के लिए उन्हें पूरा समय दिया जाना चाहिए, क्योंकि हर बच्चा अपनी गति से सीखता, बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसका इस्तेमाल भी किया गया था CTET 2019 में। हम चाहेंगे कि उस जो प्रश्न था वो प्रश्न से संबंधित नहीं था, उसमें ऑप्शन के रूप में ये था और उसमें आ, मुझे जहाँ तक याद आ रहा है उसमें ऑप्शन के रूप में उन्होंने लिखा था बच्चे में उनके सीखने की गति के आधार पर विभेद करना, और उन्होंने पूछा था क्या कि क्रियाकलाप, प्रश्नों और चर्चाओं के संचालन करने का उद्देश्य है, तो इनमें कौन सा उद्देश्य है उसे टिक करना था। तो एक ऑप्शन था उसमें से बच्चों में उनके सीखने की गति के आधार पर विभेद करना। तो ये देखिए, क्योंकि हर बच्चे हर बच्चा अपनी गति से सीखता है, यानी विभेद करने की चर्चा नहीं की गई है यहाँ पे। अब अगर अगर किसी भी क्रियाकलाप को करते हैं आप, देखिए थोड़ा सा उल्टा करके दिया गया है, तो जो भी क्वेश्चन है ना थोड़ा सा इधर उधर करके देंगे आपको। क्वेश्चन मैं पूरा पढ़ देता हूँ तब आपको समझ में आएगा।
एक शिक्षक हमेशा क्रियाकलापों को कराने के बाद प्रश्नों और चर्चाओं का संचालन करता है। क्या करता है? संचालन करता है। क्रियाकलापों, प्रश्नों और चर्चाओं को संचालन करने का उद्देश्य है। ऑप्शन ए था बच्चों की प्रक्रियाओं और कौशलों को आकलन, ये जरूरी है, आकलन करने के बारे में हमेशा हमने चर्चा किया है। इसके बाद अगला है बच्चों को खोजने का अवसर देना है। अभी हम बात कर रहे थे खोजने का, विचार व्यक्त करने का उन्हें अवसर देना चाहिए। इसके बाद तीसरा है बच्चों को अपनी अभिव्यक्ति का अवसर देना, यानी जो भी उसके विचार है व्यक्त करे, वो एक्सप्रेस करे, तभी तो हमें समझ में आएगा, तो उसका अवसर देना। अवसर देने वाला पहले से हमने बताया कि ऑप्शन सही होते कि दो अवसर देने वाला है, दोनों को हमने टिक कर दिया। तीस चौथा ऑप्शन इसमें बच्चों में उनके सीखने की गति के आधार पर विभेद करना। उसके बाद ए बी सी, केवल डी, केवल सी, ए बी सी डी, ये सारा चीज़ दिया गया था। को इसमें बच्चों में उनके सीखने की गति पर आधार पर विभेद करना। तो देखिए यहाँ पे विभेद करने की बात नहीं कही गई, ये लाइन देखिए पढ़िएगा ठीक से और इसी तरह समझिएगा कि इन प्रश्नों तथा क्रियाकलापों को करने के लिए उन्हें पूरा समय दिया जाना चाहिए, क्योंकि हर बच्चा अपनी गति से सीखता है। इसका मतलब ये नहीं हुआ कि उन्हें विभेद करने के लिए है क्रियाकलाप लिया जा रहा है, नहीं, विभेद करने के लिए नहीं लिया जा रहा, ये इसलिए लिया जा रहा है ताकि सबको समान रूप से समय दिया जाए, उसमें जो भी कौशल है उसका आकलन करें, बच्चे में खोजने का अवसर दें, साथ में जो भी आ, कुछ कहना चाहता है वो उसका अवसर दें व्यक्त करने का। और ये विभेद करने वाला जो भी ऑप्शन आता है ना, कभी भी CTET में हिंदी में आए प्रश्न, साइकोलॉजी में प्रश्न आए, आ, कहीं भी मैथ वगैरह में कहीं भी अप्लाइड मोड के प्रश्न आए, जब भी विभेद करने का दो बच्चे रख दिए, दोनों में विभेद करने की चर्चा करने लगा कि ये विभेद, ये विभेद कर देते हैं कि ये विभेद जो शब्द है ना, ये जब भी चर्चा करने की बात है विभेद, तो उसे आप क्या करेंगे, काट देंगे, क्योंकि हम विभेद कर ही नहीं सकते हैं। दो बच्चों में अगर हम विभेद करते हैं ना कि ये द्वंद्व की भावना लेके आता है, हम तेज हैं तो हम तेज हैं, ये कभी करना ही नहीं है, क्योंकि सारे बच्चे मेरे अपने सभी तेज तरार होने चाहिए। लेकिन हमें एक बात का ज्ञात है कि हर बच्चा अपनी गति से सीखता है, यानी सभी को समान समय मिलना चाहिए। ऐसा ना हो कि उन्हें बहुत तेज तरार बच्चा है तुरंत लेके आया, हाँ प्रश्न सर हल हो गया, अच्छा ये हो गया, तो उसे क्या करेंगे, बस हल हो गया, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ जाए। अक्सर ये स्कूल में आपको देखा जाता है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं करना आपको। हर बातें हर बच्चों को अवसर देना है, हर बच्चे आपके अपने बच्चे हैं। हमने एक वीडियोस बनाया था जिसमें हमने बताया था कि जब भी इस तरह के प्रश्न आए ना, स्टेट के लिए हमने बताया था कि वो सोचिएगा कि जितने बच्चे हैं वो आपके अपने बच्चे हैं, जैसे घर में आपके बच्चे हैं ना, उसी तरीके से वो आपके अपने बच्चे हैं। तो सारे बच्चों में जैसे टॉफ़ियाँ बांटते हैं ना सबको थोड़ी थोड़ी, तुम तुम्हारा हिस्सा इतना, तुम्हारा हिस्सा इतना, तुम्हारा हिस्सा इतना, तुम्हारा हिस्सा इतना, टॉफ़ी बांटते हैं ना, चाहे कोई भी चीज़ खरीद के लाते हैं मार्केट से, सबको देते हैं ना बराबर बराबर, वैसे ही ज्ञान भी वैसे ही टीचर को देना चाहिए, सभी समान है। हो सकता है उसमें कोई तेज़ तरार बच्चा हो, हो सकता है कोई स्लो बच्चा हो, तो सभी पे आपको ध्यान देना है, सभी के गति पे भी ध्यान देना है कि सब बच्चे आराम से सीखें, क्योंकि सभी बच्चे किसके, आपके अपने हैं।
क्लियर हुआ? ये दिमाग में बैठा लीजिएगा, एक भी साइकोलॉजी का क्वेश्चन गलत नहीं होगा। आगे बढ़ते हैं। अध्यापक बच्चों की आवश्यकता, पढ़ाने का तरीका तथा स्थानीय स्थिति के अनुरूप अपने मूल्यांकन में तरीके स्वयं निर्धारित करें। यानी जो भी है स्थानीयता स्थिति के अनुरूप अपने मूल्यांकन में तरीके स्वयं निर्धारित करें, ये बहुत महत्वपूर्ण है। लेकिन इसे समझ लीजिए केवल ये कि जो भी अध्यापक है वो जो भी वहाँ का वातावरण है उसी अनुरूप उस वो निर्धारित करेगा। यानी पढ़ाने का तरीका क्या हो जाएगा, बच्चों की आवश्यकता क्या है, तो वो सारी चीज़ स्थानीय स्थिति के अनुरूप मूल्यांकन के तरीके स्वयं शिक्षक को निर्धारित करना होता है। क्योंकि हो सकता है वो कहीं और के इन्वायरमेंट से लेके आए हों, स्थानीय वहाँ का वातावरण कुछ और हो, तो ये उनको खुद देखना पड़ेगा टीचर को और उसके अनुरूप वो निर्धारित करेंगे। मूल्यांकन पे मूल्यांकन पर और समझ बनाने के लिए एनसीईआरटी ने एक स्रोत पुस्तक भी इस विषय पर तैयार की है, उसे भी पढ़ें। ये देखिए, ये लाइन जो लिखा गया है ना, कुछ प्रश्न यहाँ से रहेंगे, स्रोत पुस्तक की जो चर्चा की गई है कुछ यहाँ से रहेंगे, इसे भी आपको देखना होगा। इसका पीडीएफ में भी हमने डाला होगा, जो 500 का पैकेज है वहाँ पे, तो वो वहाँ से खरीद के ले सकते हैं। नहीं तो हम कोशिश करते हैं कि अगर हमारे पास समय मिलता है तो उस पर भी छोटा सा वीडियो लेके आने का। बच्चों के कौशल का मूल्यांकन उनके द्वारा की गई क्रियाओं कक्षा में अथवा कक्षा के बाहर के अनुरूप होना चाहिए। मूल्यांकन एक सतत प्रक्रिया है। ये पूछा जा सकता है मूल्यांकन किस तरह का प्रक्रिया है, तो ये एक सतत, सतत मीन्स क्या होता है, निरंतर प्रक्रिया है। अतः विभिन्न परिस्थितियों जैसे अवलोकन करना, प्रश्न पूछना, ड्राइंग अथवा चित्रकारी करना, समूह में चर्चा करना आदि के दौरान मूल्यांकन होना जरूरी है। आदि के दौरान क्या होना जरूरी है, तो मूल्यांकन होना जरूरी है। इसलिए विभिन्न क्रियाकलाप एवं प्रश्न पाठ के अंदर ही दिए गए हैं, अंत में नहीं, उसी क्रम में करवाना उचित होगा। ये भी इंपॉर्टेंट लाइन है, इसे भी नोट कर लीजिएगा कि जो भी क्रियाकलाप एवं प्रश्न जो हैं वो पाठ के केवल अंदर ही दिए गए हैं या केवल अंत में दिए गए हैं। तो ये क्या होगा इसका आंसर कि अंदर ही दिए गए हैं, अंत में नहीं, इसी क्रम में उन्हें करवाना उचित होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं इसमें और आगे देखते हैं। अभी यहाँ से हम लोग देखेंगे पाठ्यपुस्तक के विकास में लेखक मंडल के सामने एक प्रमुख मुद्दा था। समाज में पाई जाने वाली विभिन्नताओं के प्रति बच्चों की संवेदनशीलता बढ़ाई जा सके, चाहे वे विभिन्नताएं शारीरिक क्षमताओं, आर्थिक स्थिति तथा हमारे व्यवहार में अंतर के कारण हो। ये सब चीज़ें हमारे रहन सहन, पहनावे के तरीके तथा भौतिक सुविधाओं की उपलब्धता आदि में परिलक्षित होती है। हमें हर बच्चे में ये समझ पैदा कर करवानी होगी कि किसी भी समाज में भिन्नता स्वाभाविक है, यानी जो भी समाज हमको देखने को मिलता है उसमें भिन्नता क्या है, स्वाभाविक है। हमें इन भिन्न जो भी विभिन्नताएं हैं, जो भी भिन्नताएं हैं की प्रशंसा तथा सम्मान करना सीखना है। ये इंपॉर्टेंट लाइन है कि जो भी विभिन्नताएं हैं ना, उसे सम्मान करना चाहिए और उसका प्रशंसा करना चाहिए। अध्यापकों को इस बात पर विशेष ध्यान देना होगा जिससे कि सामाजिक मुद्दे को संवेदनशीलता के साथ संभाला जा सके, खासकर जब कक्षा में विशेष आवश्यकता समूह वाले या फिर परेशान माहौल वाले माहौल से आने वाले बच्चे हों। यानी परेशान माहौल से आते हैं, यानी बहुत ऐसे माहौल से आते हैं जहां उन्हें प्रॉब्लम्स हैं, तो उस माहौल से आते हैं कि उस पर उन्हें विशेष ध्यान देना चाहिए। बस ये क्लियर हो गया। अब आगे बढ़ेंगे और आगे से भी एक प्रश्न था, उसे भी हम देखेंगे। CTET 2019 में वो प्रश्न था, लेकिन देखिए कौन सा था, आगे बढ़ के बताते हैं आपको। लेखक मंडल ने न केवल बच्चों के बारे में सोचा है, अब तो अध्यापकों को भी ऐसे व्यक्ति के रूप में देखा है जो ज्ञान सृजन करते हैं और अपने अनुभवों को बढ़ाते हैं। अतः इस पाठ्य पुस्तक को सीखने सिखाने के सामग्री की तरह देखा गया है, जिसके इर्द गिर्द शिक्षक अपनी पढ़ने पढ़ाने की क्रिया को संगठित करे ताकि बच्चों को सीखने का अवसर मिल सके। आगे इसमें एनसीएफ 2005 के अनुसार कक्षा एक और दो में पर्यावरण अध्ययन एक विषय के रूप में नहीं है। एक विषय के रूप में क्या है, नहीं है, ये भी नोट कर लीजिएगा। पर्यावरण अध्ययन जो है एक विषय के रूप में नहीं है। यहाँ भी एक प्रश्न हम चर्चा करेंगे, CTET 2019 में था। परंतु इससे जुड़े कौशल एवं सरोकार को गणित एवं भाषा के माध्यम से जोड़ने की बात कही गई है। किससे? ध्यान से इस लाइन को पढ़िए। परंतु इससे जुड़े कौशल और सरोकार को गणित एवं भाषा के माध्यम से जोड़ने की बात कही गई है। यानी किससे जोड़ने की बात कही गई है? गणित एवं भाषा के माध्यम से। गणित एवं भाषा के माध्यम से इसको क्या कहा गया है? जोड़ने की बात कही गई है। तो ये भी इम्पोर्टेंट लाइन है और ये बहुत ही महत्वपूर्ण लाइन है और इससे एक प्रश्न था आपका CTET 2019 में, और वो प्रश्न हम ऐसा करते हैं कि आपके सामने रख देते हैं और आपसे हम जरूर कहेंगे कि इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में हमें दें। प्रश्न था, निम्नलिखित में से कक्षा एक और दो के लिए पर्यावरण अध्ययन किस विषय के संदर्भ में सच है? एक और दो तो पर्यावरण अध्ययन तो था नहीं, तो किस विषय के रूप में आ, मतलब ये सच है? ये लाइन यहीं से है।
प्रश्न एक, इसमें ऑप्शन एक था, कक्षा एक और दो में एक विषय के रूप में पर्यावरण अध्ययन समझने के लिए आसान नहीं है, जो आगे के लाइन में हमको देखने को नहीं मिला। क्यों मतलब नहीं था एक और दो, इसके बारे में ये प्रश्न पूछा जा रहा है। दूसरा इसमें ऑप्शन था, पर्यावरण अध्ययन से संबंधित मुद्दों और संबंधों को संपादन भाषा के द्वारा होता है। केवल यहाँ भाषा की चर्चा की गई थी। पर्यावरण अध्ययन में जो भी संबंधित मुद्दे हैं और संबंधों का संपादन किसके द्वारा करने की बात कही गई है, तो भाषा के द्वारा। तीसरा है, पर्यावरण अध्ययन से संबंधित मुद्दों और संबंधों का संपादन भाषा और गणित के माध्यम से होता है। हम नहीं जानते कौन सा सही है, आगे के लाइन आप खुद देखिए और खुद टिक कीजिए। चौथा इसका ऑप्शन है, कक्षा एक और दो में पर्यावरण अध्ययन को एक नए विषय के रूप में प्रस्तुत किया गया है। कोई ये तो कभी हो ही नहीं सकता, एक दो में का पर्यावरण अध्ययन है ही नहीं। तो कौन सा आंसर सही होगा वो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। आगे का लाइन आप खुद देखिए। इसमें आगे लिखा गया था एक और दो पर्यावरण विषय के रूप में नहीं है, ठीक है, परंतु इससे जुड़े कौशल और सरकार को गणित एवं भाषा के माध्यम से जोड़ने की बात कही गई है। इसके लिए एनसीईआरटी द्वारा अध्यापकों के लिए एक पुस्तिका EVS skill through language and mathematics in early grades प्रकाशित की गई है, जिसमें भाषा तथा गणित के ऐसे क्रियाकलाप दिए गए हैं जिनमें आपको पर्यावरण अध्ययन से जुड़े मुद्दों को कक्षा एक और दो में समेकित करने में सहायता मिलेगी। कक्षा तीन में शिक्षण अधिगम की शुरुआत करने से पूर्व यदि आप इसे पढ़ेंगे तो इस विषय में आपकी समझ बनेगी। तो इसे भी कहा गया पढ़ने के लिए, अगर पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में हमें बताना था यही, क्योंकि ये होता है यहीं पे एंड, और ये था जो चिन्ह बताने की बात की गई थी, यही चिन्ह था। और इसके बाद नेक्स्ट जो लेसन है आपका लेसन नंबर चार है, और इसमें भी दो शब्द शिक्षकों एवं अभिभावकों से कहा गया है। ये सारे वही हैं, एक बार देख लीजिएगा, लेस जो भी लाइन है सारे वही हैं, लेकिन इसमें चेंज होता है आपको, इसमें चेंज हो रहा है, यहाँ से आपका मे बी चेंज उचित करवाना होगा, और यहाँ यहाँ से आपको देखना होगा, यहाँ से आपको पढ़ना होगा। नेक्स्ट ऊपर सारे वही हैं, यहाँ से ज़रूर पढ़िएगा। यह पुस्तक कुछ और मुख्य बिंदु हमारे समक्ष रखती है। यह पुस्तक यानी जो क्लास फोर की है ये, यह पुस्तक में दिए गए अध्याय वर्तमान जीवन के उदाहरणों पर आधारित है। इन अध्यायों में वास्तविक घटनाओं से संबंधित कहानियाँ हैं या फिर उन घटनाओं से जुड़े पात्रों की कुछ झलक है, क्योंकि जीवन अपने आप में ज्ञान सृजन और सीखने का हम स्रोत है। साथ ही वास्तविक जीवन से जुड़ी ये घटनाएँ हमें प्रेरित भी करती है, हमारे समक्ष विशेष रोचकपूर्ण संदर्भ प्रस्तुत करती है तथा हमें अपने पूर्व अनुभवों पर विचार फिर से विचार करने का अवसर प्रदान करती है। तो ये भी यहाँ से आपको पढ़ना चाहिए। क्लास फोर का यहाँ तक है आपका, यहाँ तक। इसके बाद क्लास फाइव का हम ये पीडीएफ आपको देते हैं, दे देते हैं। क्लास फाइव का तो आपको शुरू से ही पढ़ना होगा। इसमें जो भी इसके मुख्य थीम की चर्चा जो हम कर रहे थे, तो थीम एक परिवार एवं मित्र, ये सारे थीम आपको याद होना चाहिए, हमने पूछा भी है, तो ये सारे चीज़ आपको पढ़ लेना चाहिए एक बार। तो ये पीडीएफ आज इस वीडियो में हम दे रहे हैं और ये भी ज़रूर पढ़ लीजिएगा। मूल्यांकन के जो भी आपके संकेतक हैं वो आप पढ़ लेंगे तो अच्छा रहेगा, क्लियर हो जाएगा। ये सारी चीज़ आप ज़रूर पढ़ लीजिएगा। तो आज इस वीडियो में हमें ईवीएस से संबंधित जो हमने जो आपको बताना था कि शिक्षकों के लिए जो और अभिभावकों के लिए दो बातें कही गई थी, उसे आपको ज़रूर पढ़ना चाहिए। साथ में हमने प्रूफ के रूप में आपको CTET 2019 EVS में जो प्रश्न पूछे गए थे उसे किया था। तो ये वीडियो यहीं पे समाप्त होता है और आपको अब हम नेक्स्ट वीडियो में जो CTET 2019 में ईवीएस में जो भी प्रश्न पूछे गए हैं उसका एक एक पॉइंट क्लियर करेंगे, एक एक प्रश्न क्लियर करेंगे कि वो कहाँ से था, कैसे था, चाहे उसका उत्तर क्या हो सकता है। कुछ प्रश्न आपके बाहर के होंगे जो आपके शिक्षण से संबंधित होते हैं, जो पूछा जाता है प्रैक्टिकल रूप में, तो वो कुछ ही प्रश्न होंगे, एक दो प्रश्न, रेस्ट ऑल तो वही होंगे ना। तो इसीलिए तो हमने कहा था कि 28 आपको क्लियर करना है। तो आपको याद है आपको क्या करना है, आपको बुक पढ़ना है आसपास शुरू से अंत तक। साथ में ये जो पीडीएफ आपको दे रहे हैं आज, इसे भी आपको पूरा पढ़ना है। इसका लिंक आपको हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, जहां से गूगल ड्राइव द्वारा आप डाउनलोड कर सकते हैं। और इसके साथ ही एक और अंतिम वीडियो आएगा आपका मैप से संबंधित। मैप को एक बार हम और क्लोज करना चाहते हैं, जिसमें हम आपको बता देंगे उत्तर पूर्व में कौन सा राज्य है या दक्षिण पूर्व में कौन सा राज्य है। आपने देखा होगा पिछले वीडियोस में एक मैप से संबंधित हमारा वीडियो है, लेकिन उससे संबंधित प्रश्न तो थे, जैसे मैं हमारे देश के मानचित्र में झारखंड कहाँ स्थित है, जिसमें हमने आपको याद करा दिया था कि उड़ीसा के उत्तर में। ये आप देखिएगा पिछला वीडियो जिसमें आपको पता चल जाएगा। साथ में एक और प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित राज्यों के समूहों में किस एक समूह के समुद्र तट अरब सागर पर हैं। ये भी आपका मैप से ही संबंधित है कि ये भी हमने क्लियर कराया था, कर्नाटक, केरल और गुजरात ये अरब सागर पर स्थित हैं। तो ये सारे प्रश्न आपको हमने पिछले वीडियोस में बता के रखा है, पिछले वीडियोस यानी मैप से संबंधित जो वीडियोस है उसमें। साथ में अब हम इसको थोड़ा सा और ये करना चाहते हैं ताकि जिसमें हम आपको पूरा जो है ना मैप समझा दें, याद करा दें कि उत्तर पूर्व भी पूछे कौन सा राज्य है या दक्षिण पूर्व में कौन सा राज्य है, ये सारे भी पूछे ना, तो ये भी आप क्लोज कर सकें। क्योंकि 2018 में इस तरह के प्रश्न थे, 19 में तो नहीं थे इस तरह के, लेकिन 2018 में एक प्रश्न था। को हम चाहते हैं कि मतलब 100% आपका तैयार हो जाए और उसके बाद कहें आप कि ईवीएस तो क्लोज हो गया, अब हमें साइकोलॉजी पे ध्यान देना चाहिए या इस पे ध्यान देना चाहिए। तो दो वीडियोस और ये पीडीएफ लिंक आपको मिल जाएगा। तो ये वीडियो कैसा लगा साथ में हमें ज़रूर बताइएगा कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो क्या करेंगे, लाइक बटन दबाएंगे, दोस्तों के बीच शेयर करेंगे। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक आप बने रहें, देखते रहें Hindi Club को। धन्यवाद।
सब्सक्राइब कीजिए Hindi Club को, दबाइए इस बेल आइकॉन को ताकि हमारा वीडियो आपको मिले सबसे पहले। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका लाभ उठा सके। ये सब बिल्कुल फ्री है।